नमस्कार, मैं आपका दोस्त इंजीनियर प्रभात कुमार सिंह अपने यूट्यूब चैनल Nirala Construction में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, डेली के भांति आज एक और वीडियो लेकर मैं आप लोग के लिए हाजिर हो गया हूं और आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को एक बनता हुआ घर का फ्रेम, जैसा कि आप देख रहे हो कि दो तल्ला घर का जो फ्रेम का काम है वो कंप्लीट हो चुका है। इसे किस तरीक़ा से बनाया गया है, किस साइज़ का कॉलम है, किस साइज़ का बीम है, उसके साथ साथ इसे बनाने में अब तक टोटल कितना रुपये का खर्चा आया है, इसके बारे में पूरा जानकारी देना चाहता हूं। तो अगर आप भी अपने लिए घर बना रहे हो या फिर घर बनाने का प्लानिंग कर रहे हो तो इस वीडियो को पूरा देखिए, बहुत सारा आइडिया आप ले सकते हो। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं इस बनते हुए घर का साइज़। तो इस घर को 25 फीट बाई 40 फीट मतलब 1000 sqft में बनाया जा रहा है। इस घर का जो फ्रंट व्यू आप देख रहे हो वो 25 फीट का है और जो साइड व्यू देख रहे हो वो 40 फीट का है। सबसे पहले इस बन रहे घर का कॉलम के बारे में जान लेते हैं कि टोटल कितना कॉलम के साथ बनाया जा रहा है। तो देख सकते हो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, टोटल 12 कॉलम के साथ इस बनते हुए घर को बनाया जा रहा है। और जितना कॉलम नीचे है उतना सेम साइज़ का कॉलम आपको ऊपर में भी देखने को मिलेगा। चलिए मैं थोड़ा नज़दीक ले जाकर इस कॉलम के साइज़ के बारे में बता देता हूं और ये भी बताऊंगा कि इस साइज़ का कॉलम बनाते हो तो कितना तला तक आप ले जा सकते हो। इस कॉलम का साइज़ का बात कर लिया जाए तो इसे 10 इंची बाई 10 इंची में बनाया जा रहा है। इसमें चार सरिया का इस्तेमाल किया जा रहा है 12 एम एम का। इस कॉलम में लगे हुए रिंग का बात कर लिया जाए तो 8 एम एम का रिंग का प्रयोग किया जा रहा है। इसका फुटिंग का बात कर लिया जाए तो साढ़े तीन फीट बाई साढ़े तीन फीट का फुटिंग लगाया गया, जिसके लिए चार फीट बाई चार फीट का गड्ढा खोदा गया। उसके साथ साथ 10 एम एम का जाली बांधकर इस कॉलम का जो फुटिंग है उसका काम को किया गया है। इसके साथ साथ आइए जान लेते हैं इस घर में लगे हुए बीम के बारे में। तो देख सकते हो जहाँ पे भी ब्रिक वर्क होना है उसके नीचे में आप आसानी के साथ जो टाई बीम का काम है उसे आप देख सकते हो। एक दूसरे कॉलम को बांधते हुए इसे बनाया गया है। साइज़ का बात कर लिया जाए तो इसे 10 इंची बाई 10 इंची का रखा गया है। हालांकि फिनिशिंग उतना अच्छा यहाँ पे नहीं आ पाया है। आप इसका कास्टिंग करवाएं उस समय आप ये सुनिश्चित हो कि आपका जो शटरिंग किया गया है वो अच्छे तरीके से किया गया है और जो मसाला बनाया गया है वो भी अच्छे तरीके से बनाया गया है कि नहीं। उसके बाद ही आपका जो कॉलम का फिनिशिंग या फिर बीम का फिनिशिंग है वो अच्छा आ पाता है। आपको कास्टिंग का काफ़ी ध्यान रखना चाहिए। तो देख लीजिए नीचे वाला जो तल्ला है उसका भी आप देख लीजिए कि छत ढलाई का काम कंप्लीट हो चुका है। और सामने की तरफ पहला और दूसरा दोनों तरफ आप देखोगे तो लगभग साढ़े तीन फीट के आसपास में छज्जा बाहर निकाला गया है। आप चाहो तो सामने की तरफ बालकनी बना सकते हो। सामने की तरफ आप देखोगे तो रोड से जोड़ते हुए यहाँ पे इस घर के लिए सीढ़ी भी बनाया गया है। इसमें आपको सेप्टिक टैंक का जो काम है वो अभी नज़र नहीं आ रहा है, घर के पीछे उसे बनाया जाएगा। जो भी मैं constructioncost बताऊंगा उसमें ये सेप्टिक टैंक का जो constructioncost होगा वो इंक्लूड नहीं होगा, सिर्फ फ्रेम का constructioncost में आप लोग को बताऊंगा। तो अगर आप ऐसा घर बनाते हैं एक हज़ार sqft में तो आपको तीन बेडरूम के अलावा हॉल, डाइनिंग एरिया, किचन और टॉयलेट बाथरूम के साथ सीढ़ी भी आसानी के साथ मिल जाएगा। तो देख सकते हो कुछ इस तरीक़ा से इस घर को बनाया जा रहा है। और अगर आप दस इंची बाई दस इंची का कॉलम लगाते हो चार सरिया के साथ बारह एम एम का, तो आप जितना बना हुआ है मतलब दो तला से ऊपर आप नहीं ले जा सकते हो, क्योंकि जो कॉलम का साइज है वो सिर्फ दस इंची बाई दस इंची का है। तीन तला तक ले जाने के लिए आपको नौ इंची बाई बारह इंची का जो कॉलम है छः सरिया के साथ में बनाना होगा बारह एम एम का। अब बात कर लेते हैं कि अगर इस घर को बनाने में अब तक टोटल कितना रुपए का खर्चा आया इस फ्रेम को बनाने में, तो इस घर के मकान मालिक के अनुसार इसे बनाने में लगभग सात लाख के आसपास में खर्चा है वो आ चुका है। जबकि आप देख रहे हो कि ब्रिक वर्क यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं किया गया है, सिर्फ और सिर्फ फ्रेम स्ट्रक्चर यहाँ पे कंप्लीट किया गया है। तो दोस्तों उम्मीद है हर वीडियो की तरह इस वीडियो से भी आपको काफ़ी अच्छी जानकारी मिली होगी। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। घर कंप्लीट होते ही मैं आप लोग के लिए वीडियो लाता रहूँगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार।